दोस्तों।
आपका स्वागत है मेरे YouTube channel में जिसका नाम है आदेश 2020। तो मेरा आज का ये जो वीडियो है Health Employees के लिए जो एंटीजन टेस्ट के रिपोर्ट्स को अपलोड करना चाहते हैं ICMR Portal पे, उनके लिए आज का मेरा ये वीडियो है। तो वेबसाइट का नाम आपको सबसे पहले बता देता हूँ। वेबसाइट का नाम है cvstatus.icmr.gov.in। तो ये वेबसाइट सबसे पहले हम यहाँ पे ओपन करते हैं। ये होम पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है जिसमें ये लॉगिन विंडो आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पे अब हम यूज़र नेम और पासवर्ड को टाइप करते हैं और लॉगिन बटन पे करते हैं क्लिक। जो पेशेंट्स पॉजिटिव आते हैं उनके नाम यहाँ पे अपलोड करने होते हैं, निगेटिव के भी यहाँ पे नाम सब हम डेटा अपलोड करते हैं दोस्तों। तो ये यहाँ पे लॉगिन बटन पे हमने कर दिया है क्लिक। ये क्लिक करने के बाद by default add antigen record ये फॉर्म यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ओपन हो जाता है दोस्तों, लेकिन नहीं है तो ऐड न्यू रिकॉर्ड पे लेफ्ट साइड में आप देख रहे हो, वहाँ पे क्लिक करके भी इस फॉर्म को आप ओपन कर सकते हो दोस्तों। बहुत ही आसान फॉर्म है। यहाँ पे सबसे पहले तो लेफ्ट साइड में पेशेंट नेम, तो यहाँ पे पेशेंट का जो भी पेशेंट है आपका Covid 19 का, उसका पूरा नाम यहाँ पे डालना है। राइट साइड में फादर्स नेम है, लेकिन यहाँ पे लाल स्टार नहीं है, ये मैंडेटरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है। जिसके बाद पेशेंट आईडी, ये कंपलसरी है दोस्तों। हमारी जो भी संस्था है उसको एक स्पेसिफिक आईडी दिया गया है, तो वो जो आईडी है उसके आगे 1 2 3 4 करके आप उसके नंबर को, उस पेशेंट के आईडी को यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद पेशेंट्स ऑक्यूपेशन, उसका व्यवसाय क्या है, वो कोई हेल्थ वर्कर है, पुलिस है या अदर है, तो उसका सिलेक्शन यहाँ पे करना है दोस्तों। तो ये सिलेक्ट मैं कर लेता हूँ यहाँ पे। जिसके बाद फिर एक बार लेफ़्ट साइड में एज, वो ईयर्स में है, मंथ्स में है, तो ये ईयर्स में है, तो इसे ईयर्स में मैं यहाँ पे कर देता हूँ टाइप। इसके बाद राइट साइड में है, क्या उसने आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड किया है, येस नो, तो उसे भी आपको यहाँ पे भरना है। जेंडर सिलेक्ट करना है।
बहुत ही छोटा फॉर्म है। फिर एक बार राइट साइड में ये पेशेंट किसी लैब कंफर्म पॉजिटिव केस के संपर्क में आया है या नहीं, इसका सिलेक्शन हमें यहाँ पे करना है, जिसके बाद आ, उसका मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप करना है। मोबाइल नंबर डालते वक्त उसमें कोई गलती की गुंजाइश नहीं है दोस्तों, उसमें कोई गलती नहीं करनी है आपको। तो मोबाइल नंबर यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ, जिसके बाद दोस्तों मोबाइल नंबर उसका खुद का है या रिलेटिव का है ये भी हमें यहाँ पे डालना है दोस्तों। तो चलिए यहाँ पे उसका सिलेक्शन भी मैं कर लेता हूँ। ये यहाँ पे सिलेक्शन मैंने कर लिया है। पेशेंट्स आधार नंबर है लेकिन वो कंपलसरी नहीं है दोस्तों। तो इसके बाद यहाँ पे कंट्री का नाम है, अगर वो बाहर से है तो उसका सिलेक्शन भी आप कर सकते हो। ये जिसके बाद स्टेट का सिलेक्शन हमें यहाँ पे करना है। स्टेट के बाद डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करना है। और उसके बाद दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एड्रेस जो है वो पूरा डालना है। हाँ, अभी छोटे-छोटे गांव होते हैं वहाँ पे तो ये पॉजिटिव पेशेंट्स मिल जाते हैं, लेकिन सिटीज़ में बहुत से दिक्कतें होती है, तो सिटीज़ में खास करके ये जो एड्रेस है ये पूरा डाले दोस्तों। जिसके बाद राइट साइड में पेशेंट्स कैटेगरी, तो ये बहुत सारी कैटेगरीज यहाँ पे दी गई है, तो इसे ध्यान से देखना है दोस्तों। कैटेगरी वन में है पेशेंट सारी का है, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन का है या नहीं है, अगर है तो इस पर क्लिक करना है। दो नंबर में है आईएलआई, वैसे ही तीन नंबर में है किसी हाई रिस्क पेशेंट्स को हॉस्पिटलाइज करना है तो यहाँ पे है। चार नंबर में उसे कोई सर्जरी है जिसके लिए भेजना है। पाँच नंबर में प्रेग्नेंट वुमन है। तो ये बहुत सारी कैटेगरीज है। आपका ये जो पेशेंट है वो कौन सी कैटेगरी में आता है उसे आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है दोस्तों। ये छः नंबर का है neonatal presenting with acute respiratory septic illness. सात नंबर में भी बहुत सारा कुछ कुछ है, बहुत बड़ा ऑप्शन है। और अगर कुछ भी मिल नहीं रहा है, ऊपर के कहीं पे भी वो एडजस्ट नहीं होता है, तो ये नीचे वाला लास्ट वाला आठ नंबर वाला है कि वो बस अपनी टेस्टिंग करना चाहता है तो उसने कर ली, तो ये आठ नंबर का सिलेक्शन भी आप कर सकते हो। जिसके बाद पिन कोड है, मैंडेटरी नहीं है लेकिन है तो आप डाल सकते हो दोस्तों। तो यहाँ पे ये पूरी उसकी डिटेल्स यहाँ पे हमने सेव कर दी है। जिसके बाद नीचे के सेक्शन में हम आते हैं, ये है क्लिनिकल डेटा। तो क्लिनिकल डेटा में जो Date and time of sample collection है। तो यहाँ पे दो तीन डेट है दोस्तों तो इसमें हमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो डेट ऑफ़ सैंपल कलेक्शन तो सबसे पहले सैंपल कब लिया? तो स्पेसिफिक टाइम अभी हम एंटीजन की डाल रहे हैं तो एंटीजन का सैंपल हमने कब कलेक्ट किया? तो यहाँ पे मैं डेट का सिलेक्शन करता हूँ, जिसके बाद टाइम का सिलेक्शन करता हूँ। ये मैंने यहाँ पे 12 बजे का सिलेक्शन किया है। तो आपको पता है दोस्तों कि एंटीजन का सैंपल कलेक्ट करने के बाद वो रिसीव भी उसी वक्त होता है। तो उसमें कोई वक्त की कोई दूरी नहीं होती तो वक्त वह वो ही होता है। तो सैंपल रिसीव का जो टाइम है वो भी मैंने 12 बजे का ही यहाँ पे कर दिया है। जिसके बाद टाइप ऑफ़ सैंपल तो सैंपल कौन सा लिया है? नेज़ल लिया है, थ्रोट लिया है, स्पुटम लिया है, जो भी टाइप है आपका तो उसका सिलेक्शन यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे नेज़ल स्वैब लिया गया है तो उसका सिलेक्शन मैं यहाँ पे कर देता हूँ। तो ये बहुत सारे ऑप्शन है, आप जो भी है आपके यहाँ तरीका यूज़ करते हो उसका सिलेक्शन आप कर सकते हो। फिर एक बार राइट साइड में सैंपल आईडी हमें डालना है, तो आप ऊपर से कॉपी पेस्ट भी उसे कर सकते हो। सैंपल आईडी जो भी आपका सैंपल आईडी है उससे आपको यहाँ पे करना है सिलेक्ट। तो फिर एक बार लेफ़्ट साइड में आते हैं सिम्टम स्टेटस। तो यहाँ पे अगर सिम्टोमेटिक आप करते हो तो ये नीचे के और राइट साइड के सभी ऑप्शन जो है वो खुल जाते हैं। तो फीवर है, उसे कफ है, डायरिया है, या राइट साइड में chronic lungs disease, heart disease जो भी है, अगर सिम्टम्स उसे है या उसे कुछ बीमारियाँ हैं तो उसका सिलेक्शन आप कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे असिम्टोमेटिक मैंने कर दिया है तो पूरा लॉक हो जाता है। अगर सिम्टोमेटिक कर दिया तो नीचे के सिम्टम्स आप सिलेक्ट कर सकते हो। डेट भी कब से सिम्टम्स है उसकी डेट भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये असिम्टोमेटिक है तो मैंने यहाँ पे उसे सिलेक्ट कर लिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सैंपल कलेक्टेड फ्रॉम, तो ये जो ऑप्शन है दोस्तों ये कुछ इसमें प्रॉब्लम आ रहा है तो ये खुलता नहीं है, कभी-कभी खुल जाता है कभी-कभी नहीं, तो इस पर ध्यान दीजिए या फिर सबमिट के वक्त भी वो दिखाता है। तो चलिए राइट साइड में जाते हैं, पेशेंट हॉस्पिटलाइज्ड है या नहीं, हॉस्पिटल में है या नहीं, यस नो जो भी है उसका सिलेक्शन यहाँ पे आपको करना है। जिसके बाद फिर एक बार डेट आती है दोस्तों, सैंपल टेस्टेड। तो एंटीजन में ज़्यादा वक्त तो लगता नहीं है, उसी वक्त टेस्ट हो जाता है। तो पिछली जो डेट और टाइमिंग है उस टाइमिंग से आपको यहाँ पे आगे जाना है, उससे पीछे नहीं जाना है। तो ये मैंने बारह बज के पाँच मिनट का सिलेक्शन कर लिया है। जिसके बाद राइट साइड में फिर एक बार टेस्टिंग किट, दोस्तों आपने कौन सा किट इस्तेमाल किया है तो उसका सिलेक्शन यहाँ पे आपको करना है। बहुत सारी कंपनीज़ के नाम यहाँ पे है तो जो भी टेस्टिंग किट आपने यूज़ किया है उसका सिलेक्शन यहाँ पे करना है। जिसके बाद हाई लाइट में देखिए, रेड लाइट में, रेड कलर में यहाँ पे दिखाई दे रहा है एंटीजन टेस्टिंग रिजल्ट। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि उसका रिजल्ट क्या है, तो इसे ध्यान से भरना है दोस्तों, बिल्कुल ध्यान से। तो निगेटिव है, पॉजिटिव है, एक बटन के द्वारा आप हाँ या ना कर सकते हो। जिसके बाद वो पेशेंट जो था वो आपके पास कैसे आया, public transport, private transport, bike, scooty, तो उसका सिलेक्शन भी आपको यहाँ पे करना है दोस्तों। जिसके बाद कुछ रिमार्क्स है तो आपको देना है, अगर नहीं है तो इसे करना है सबमिट। बहुत ही आसान तरीका। तो ये देखिए, ये मैसेज यहाँ पे आता है कि if patient is symptomatic तो उसकी R T P C R test आप कर लीजिए। अगर सिम्टोमेटिक है तो R T P C R कर लीजिए, ये मैसेज आता है। इसे कर देना है ओके। तो ओके करने के बाद ऊपर की तरफ आप देख रहे हो दोस्तों, एक सेकंड के लिए एक मैसेज आता है record save successfully green colour में। तो ये जल्दी से आता है और चला जाता है, जिसके बाद ये फ्लैश करता है और फिर एक बार नया पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है, नई एंट्री यहाँ पे ओपन हो जाती है दोस्तों। तो बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो अपने हेल्थ एम्प्लॉयज़ दोस्तों में शेयर भी करें, लाइक भी करें, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करें। अगर आप बेल आइकॉन को दबाते हो दोस्तों तो मेरे अगले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी दोस्तों। धन्यवाद।